अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial baby baji. आखिरकार सबकी धड़कनें थम ही चुकी हैं, क्योंकि हम जान चुके हैं कि Wasif घर वापस आ ही गया। यहाँ पर Farhat जो उसका इंतज़ार करने लगी और दिल ही दिल में घबराने लगी कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर है कि ना तो Wasif उसकी कॉल का जवाब दे रहा है और ना ही मैसेज का। अब दोबारा से वो एक आखिरी दफ़ा ट्राई करना चाहती है, तो अब दोबारा से कॉल कर ही दी। तो आखिरकार Wasif ने फ़ोन उठाकर हेलो की तो कुछ जान में जान आई और अब उससे लड़ने लगी। कब से मैसेजेस कर रही हूँ, कॉल कर रही हूँ, किसी बात का जवाब नहीं दिया, कोई कॉल अटेंड नहीं की, कोई मैसेज नहीं सुना, आखिर क्यों? यहाँ पर Farhat का गुस्सा भी जायज़ है, क्योंकि मोहब्बत में इंसान तड़प जाता है। जब किसी की तरफ से रिस्पॉन्स ना आए और हम लोग मैसेज और कॉल करते जाएं तो बेचैनी तो होने लगती है। तो Farhat भी अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है, लेकिन Wasif करे तो क्या करे, बताए तो क्या बताए। अब खैर उसके गुस्से को ठंडा करने के लिए प्यार मोहब्बत के दो बोल तो बोलेगा, उसके बाद बारात भी उसके घर में ज़रूर जाएगी। इससे पहले Wasif का बाप भी उसको बहुत अच्छे अल्फाज में सु-, समझाने लगा, बेटा देखो, बुरा वक्त हर इंसान पर आता है, लेकिन बहादुर इंसान वही होता है जो इस बुरे वक्त में साबित कदमी से इसका मुकाबला करता है और हमेशा साबित कदम ही रहना चाहिए। अपने बुरे वक्त में, अपने गुस्से में अपने रिश्तों को ख़राब नहीं करना चाहिए। Wasif बाप की बात बहुत अच्छी तरीके से समझ जाता है और बाप को गले लगा लेता है और उन्हें तसल्ली देता है कि आइंदा कुछ भी ऐसा नहीं होगा। वैसे तो इस बार भी Wasif का कोई कसूर नहीं था, लेकिन फ्रेंड्स एक ज़बरदस्त सी बात हो गई। अब तीसरी बहू भी baby baji की आ ही गई। अब देखते हैं ये बहू कैसी निकलती है, अस्मा जैसी या फिर अज़रा जैसी, या फिर इसके अपने ही तरीके हैं। ये सब कुछ देखने का बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आपको ये ड्रामा कैसा लग रहा है और यहाँ पर Farhat की एंट्री कैसी लगी, ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।